देश की स्थिति बड़ी ही नाजुक हो चुकी है, चारों तरफ हाहाकार मचा हुआ है। कोरोना वायरस ने सभी को बहुत ही भयानक स्थिति में ला दिया है। ऐसे में कोरोना वायरस तो है ही, लेकिन साथ में वायरल जैसे जुकाम, खांसी, बुखार, ये सभी चीज़ें भी बहुत तेज़ी से फैल रही हैं। ऐसे में समझ नहीं आता कि ये लक्षण हैं किस चीज़ के, कोरोना वायरस के हैं या हमें आम लक्षण हैं। तो बड़ी ही दिक्कतें आ रही हैं इन चीज़ों को समझने में। तो ऐसे में मैं आपके लिए एक छोटा सा gharelu nushkha लेकर के आई हूँ, जिससे आप सर्दी, जुकाम, खांसी इन चीज़ों से राहत पा सकते हैं। तो जैसे ही आपको ये वायरल चीज़ें होती हैं, तुरंत ही आप इनका सेवन करें या आप इन्हें पहले से ही बना करके रख सकते हैं। बच्चों को आप खुद भी इन्हें खा सकते हैं। तो बहुत ही जल्द से जल्द आपको राहत मिलेगी और आप बिल्कुल सुरक्षित हो पाएंगे। तो चलिए देखते हैं क्या है ये और इसे कैसे बनाना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आप एक तड़का पैन या कोई सा भी छोटा बर्तन ले लीजिए, बड़े की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर देख सकते हैं, ये ली है मैंने काली मिर्चें। इस टाइम ऐसा समय चल रहा है, मैं हर चीज़ घर पर रखती हूँ। काली मिर्च, लौंग, इलायची, बहुत सारी चीज़ें आपको घर पर रखनी है, इस चीज़ का ध्यान रखिए। तो यहाँ पर करीब हमने 20-25 काली मिर्चें ले ली हैं। तो इनको हम तड़का पैन में डाल देंगे। अब साथ ही में यहाँ पर मैंने ली है लौंग। लौंग की तासीर बहुत गर्म होती है, इसलिए लौंग की क्वांटिटी हम कम रखेंगे, लगभग हम 8 से 10 लौंगे ही लेंगे। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात, लौंग आपको लेनी है फूल वाली, जिसमें ऊपर फूल लगा होता है ना, बस ये लौंग लेनी है, क्योंकि इनके जो फूल में ना, जो इनके एसेंशियल ऑयल होते हैं ना, वो एकत्रित रहते हैं, बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिए, जिसमें फूल हो वही लौंग आपको लेनी है। तो लौंग भी हम काली मिर्च के साथ डाल देंगे और बस इस तड़का पैन को हम गैस में रखेंगे। अब इनको हम हल्का सा रोस्ट करेंगे, बिल्कुल ज़रा सा, 20 से 25 सेकंड के लिए। हल्का सा इनको रोस्ट करने से क्या होता है, इनके जो ऑयल होते हैं ना, सभी के अंदर ऑयल होता है, इसेंशियल ऑयल बोल सकते हो आप, ये रिलीज़ हो जाते हैं, जिससे ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करते हैं। ज़्यादा मत भूनना, बस हल्का 20-25 सेकंड के लिए। लीजिए, हमने 20-25 सेकंड भून लिया है, गैस को बंद कर दिया है। इनको हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है अदरक कूटने वाला कुटना। आपके पास कोई सिलबट्टा हो, कुछ भी हो जिसमें आप इसको बारीक पीस सकें, वो ले लीजिए। और बस इस कुटने से ना हम इसको अच्छे से बारीक पीस लेंगे, या यूं कह लीजिए कूट लेंगे। तो इसमें बहुत ही आसानी से बारीक हो जाता है। इस तरह से पहले थोड़ा सा घोंट भी दीजिए, यानी कि गोल गोल घुमा दीजिए, इससे ये बहुत अच्छे से बारीक हो जाएगा। तो लीजिए, दोनों का ही हमने बढ़िया पाउडर बना करके तैयार कर लिया है। ये देखिए, कुछ इस तरह से आपको इनको पीस लेना है।
अब वापस से हमने वही तड़का पैन ले लिया है। अब यहाँ पर मैंने लिया है एक चौथाई कप के करीब गुड़। गुड़ को हमने थोड़ा चाकू से बारीक बारीक काट लिया है। गुड़ की जगह एक ऑप्शन और भी है आपके पास, आप शहद का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। लेकिन कोशिश करें शहद अगर आपके पास देसी वाली हो, जो खुले में मिल जाए अगर आपको, बिल्कुल शुद्ध शहद हो, तो वो बहुत बढ़िया, वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा करती है। तो शहद अगर नहीं भी है तो आप गुड़ से काम चला सकते हैं। अब आपको ज़रूरत होगी अदरक की। तो अदरक आपको इतना ज़्यादा नहीं चाहिए, बस इसका एक टुकड़ा अदरक चाहिए। तो आप क्या करें, अदरक को छील करके कद्दूकस कर लें और इसको कपड़े से छान करके अदरक का रस निकाल लीजिए। अगर अदरक नहीं है या ये काम नहीं करना चाहते तो सबसे बढ़िया है आप सौंठ का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाज़ार में सौंठ यानी कि अदरक का पाउडर बहुत आसानी से मिल जाता है, तो आप इसके एक दो पैकेट मंगा करके रख लीजिए। एक दिन न्यूज़ में भी बता रहे थे कि कोई भी सब्जी बनाए, कुछ भी बनाए, उसमें एक चम्मच सौंठ का इस्तेमाल ज़रूर करें, बहुत ज़रूरी है। तो सबसे बढ़िया है आप सौंठ यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं भी यहाँ पर सौंठ ही डाल देती हूँ ताकि जल्दी से हमारा काम आसान भी हो जाए। तो यहाँ पर एक चम्मच हम इसमें सौंठ यानी कि अदरक का पाउडर डालेंगे। रस लेना है तो एक चम्मच आपको अदरक का रस लेना है। अब इसमें हम दो छोटी चम्मच डाल देते हैं पानी। और यहाँ पर मैंने ली है चार पांच पत्तियाँ तुलसी की। अगर घर पर तुलसी लगी हुई है तब तो समझ लीजिए बहुत बढ़िया है, क्योंकि तुलसी एंटीबैक्टीरियल होती है। मैं तो हमेशा से ही तुलसी, काली मिर्च, इन सब चीज़ों के इस्तेमाल से ही बच्चों की सर्दी, जुकाम, खांसी ये सब चीज़ें सही कर लेती हूँ। तो हमने तुलसी को भी तोड़ करके डाल दिया है। अब इसको हम रख देंगे गैस पर ताकि गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। हमें इनको बहुत पकाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमें गुड़ को मेल्ट करना है। अगर आप शहद ले रहे हैं ना तो फिर आपको इनको गैस में चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शहद को हमें पकाना नहीं है। बस आप शहद में सभी चीज़ों को मिला करके इसको बना सकते हैं। अब अगर आपके पास मान के चलिए तुलसी नहीं है, तब आप इसमें एक चुटकी हल्दी का इस्तेमाल ज़रूर करें। फ़िलहाल मैं हल्दी नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी बढ़िया चीज़ें डाली हुई हैं और बस इनको हम बढ़िया से पका लेते हैं। जैसे ही गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाए और इसमें झाग जैसे दिखने लगे तो बस हम गैस को अब बंद कर देंगे। और अब हमने जो काली मिर्च लौंग का पाउडर बना करके रखा हुआ था ना, इसको भी हम साथ में ही मिला देते हैं। लीजिए, हमारा जो gharelu nushkha है बन करके बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही स्वादिष्ट भी लगता है क्योंकि हमने इसमें गुड़ का इस्तेमाल किया है तो मीठा मीठा भी लगता है, तो बच्चे भी इसको बहुत आराम से खा लेते हैं, बिल्कुल भी आनाकानी नहीं करेंगे। तो बस इसको आपको या तो इकट्ठे बना करके रख लेना है, किसी शीशी में भर करके रख लीजिए, या तुरंत ही आप इसको बना सकते हैं।
अब बात करते हैं इसकी क्वांटिटी कितनी है, यानी कि कितना खाना है। बड़े लोगों को बस एक चम्मच इसको खाना है और अगर बच्चों को आप दे रहे हैं तो आधा चम्मच, बस इतना ही पर्याप्त है। इसको आप किसी भी टाइम खा सकते हैं, लेकिन अगर आप रात को सोने से पहले खाते हैं, अगर आपको नहीं भी है सर्दी जुकाम खांसी गले में खराश, तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। और अगर है तब तो बिल्कुल बहुत बढ़िया है। लेकिन बस एक चीज़ का ध्यान रखिए, इसको खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो बस अब इसे आप ज़रूर बनाएं। मैं तो कहती हूँ आप इसको बना करके एक शीशी में भर करके इकट्ठे ही रख लीजिए और इसको आप खुद खाइए, बच्चों को दीजिए। इस समय बहुत ज़रूरी है ताकि हमें मन में कोई डर ना बैठा रहे, हमारी जल्दी से जल्दी खांसी जुकाम सर्दी ये सब चीज़ें ख़त्म हो। फ्रेंड्स, वीडियो को स्किप मत करना, मैं आपके साथ एक रेमेडी और शेयर करने वाली हूँ जिसको बच्चे दौड़ दौड़ कर पीने को तैयार भी हो जाएंगे और उससे भी बहुत बहुत ज़्यादा आपको आराम लगेगा। तो चलिए देखते हैं। इसके लिए आप लें एक अदरक कूटने वाला कुटना और इसमें डालिए एक टुकड़ा अदरक का। साथ में आप लीजिए पाँच छः काली मिर्चें। बच्चों के लिए है तो पाँच छः काली मिर्चें, अगर आपके लिए है तो कम से कम दस काली मिर्चें आप डाल लीजिए। अब आप लीजिए तुलसी की पत्तियाँ। ये बहुत ज़रूरी है तुलसी, अगर आपके पास नहीं है तो आप एक पेड़ लगा लीजिए, घर पर पौधा लगा लीजिए तुलसी का। हमेशा हर घर में तुलसी होना ज़रूरी है इस टाइम पे तो बहुत ज़्यादा। बस दोनों को हम अच्छे से कूट लेते हैं। तुलसी हम औषधि के रूप में इसको कूट रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं तुलसी को कूटा नहीं जाता है, अगर आपको ऐसा लगता है तो आप तुलसी को तोड़ करके डाल सकते हैं। फिलहाल ये एक औषधि है जिसका आज हम इस्तेमाल कर रहे हैं। इनको हमने अच्छे से कूट लिया है। यहाँ पर हमने एक भगोना लिया है, इसमें हम डालेंगे एक कप पानी, साथ में हम एक चम्मच चाय पत्ती डाल देंगे। अब हमने जो अदरक का और तुलसी का मिक्सचर रखा हुआ है इसको भी हम डाल देते हैं। और अगर गले में खराश है या खांसी वगैरह है तो एक चुटकी नमक डाल दीजिए, इससे बहुत जल्दी आराम लग जाता है। तो नमक आप सेंधा नमक है तो वो डाल दें, और भी ज़्यादा बढ़िया रहेगा। अब बस इसे हम अच्छे से खौलने देंगे ताकि सभी चीज़ों का जो रस है, जो टेक्सचर है, पानी में आ जाए। और डेढ़ कप हम इसमें दूध डाल देंगे। स्वाद अनुसार हम चीनी ऐड कर देते हैं। तो ये हम चाय ही बना रहे हैं, जैसे आप रोज़ाना चाय बनाते हैं, बस आपको इस तरह से बनानी है चाय को। और बस इस चाय को हम अच्छे से उबलने देंगे कम से कम दो मिनट तक। जब ये चाय बढ़िया से उबल आए, इसमें बढ़िया से कलर आ जाए, तो बस गैस को कर दीजिए बंद और आपकी ये तैयार है बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव चाय। बच्चों को भी बहुत पसंद आती है। मैं हमेशा अपने बच्चों को तुलसी और काली मिर्च वाली चाय पिलाती हूँ और इस टाइम पे तो हम लोग रोज़ाना में यही चाय बना रहे हैं। कुछ नहीं भी है तब भी आपको बनाना है, अगर जुकाम खांसी वगैरह है तब भी आपको बनाना है। तो इससे इम्यूनिटी भी बढ़ती है। आपको रोज़ाना में इस चाय का सेवन करना चाहिए, तो ज़रूर बनाएं। दोनों ही रेमेडी बहुत इफ़ेक्टिव है फ्रेंड्स, आप इनको ज़रूर ट्राई करें और ये सब चीज़ें घर पर ज़रूर रखें।
वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।